नमस्ते मित्रों, Sandeep Gyan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती संबंधित जो आ लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रहा है उम्र संबंधित। तो उम्र में आपको यहाँ चार साल की छूट और दे दी गई है, जो विज्ञप्ति जारी होने जा रही है आठ हज़ार चार सौ बारह पदों पर विज्ञप्ति जल्द जारी होगी। संपूर्ण डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो वीडियो पे चलने से पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले पाने के लिए। तो हम सबसे पहले जो हमें न्यूज़ मिल रही है वो दिखा देते हैं थोड़ा। देख सकते हैं आप, कांस्टेबल भर्ती जल्द, उम्र की छूट तीन से बढ़ाकर चार साल होगी। तो उम्र की जो छूट है वो बढ़ा दी गई है, तीन थी पहले तो अब चार कर दी गई है। तो न्यूज़ में भी बहुत सारे इम्पोर्टेंट रूल्स हैं, तो आप उसको ज़रूर देखना। तो आप देख सकते हैं जयपुर से हमें न्यूज़ मिल रही है, गृह विभाग ने कांस्टेबल के 8400 पदों पर भर्ती परीक्षा के लिए वित्तीय एवं प्रशासनिक मंजूरी जारी कर दी है। पुलिस मुख्यालय को यह स्वीकृति भेज दी गई है। जल्द ही परीक्षा के ऑफलाइन आयोजन की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। पहले रद्द हुई 5500 पदों की भर्ती की मंजूरी भी सरकार से मिल गई है। उधर मुख्य सचिव ए एन सी गोयल अध्यक्षता में गुरुवार को उच्च स्तरीय मीटिंग हुई, जिसमें इस भर्ती के लिए अभ्यर्थियों की उम्र में छूट तीन से तीन साल से बढ़ाकर चार साल का निर्णय हुआ है। तो आपको जो और वेज वाले स्टूडेंट थे उनके लिए खुशखबरी है। तो हम आठ नंबर पेज पर क्या न्यूज है और देख लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हो मित्रों, ये कांस्टेबल भर्ती जल्द, ये प्रस्ताव जल्द ही कार्मिक विभाग को भेजा जाएगा। अभी सामान्य पुरुष की अधिकतम आयु सीमा 22 साल से बढ़ाकर 25 साल कर दी गई है। तो आपको एज में छूट दे दी गई है। साथ ही ओबीसी को हम बात करें तो उसको पाँच साल जुड़ जाएंगे 25 में, और एस सी एस टी को आपको पता ही है उसको कितने वर्ष की छूट मिलती है आरक्षण के तहत। तो ये सबसे बड़ा अपडेट था, आपको भी इसमें खुशखबरी है, क्योंकि जो विद्यार्थी और वेज हो गए थे उनको दोबारा यहाँ मौका दिया जा रहा है, एक साल और बढ़ा दी गई है इसमें। तो छूट वाला पहले भर्ती में भी मामला अटका हुआ था। ये वैकेंसी जो भर्ती निकली थी कोर्ट में गई थी, कोर्ट में से एज बढ़कर आई थी, ऑफलाइन आवेदन हुए थे, लेकिन फ़िलहाल पहले ही इसकी जो उम्र है वो बढ़ा दी गई है। तो आपके लिए खुशखबरी है, हमारे चैनल पर बने रहे, ऐसे ही लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले हम आप लोगों तक पहुंचाते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और जो आपको बेल आइकन दिखाई दे उसे भी दबा देना, क्योंकि मैं जैसे ही कोई वीडियो डालूंगा उसका आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मित्रों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।